मैंने मार्क्स स्कोर करे 42 बट यहाँ पर दिखा रहा है 56 तो यार 14 मार्क्स मैंने यहाँ से क्यों दिए? यहाँ पे क्या लिख रहा है? Marks rationalised on account of uniformity and moderation तो यहाँ पे ऐसा क्यों लिख रहा है? ये देख सकते हैं आप। यूनिफॉर्मिटी एंड मॉडरेशन के हमने 14 मार्क्स मिले हैं, ठीक है? तो क्यों मिले हैं? बात करेंगे इस वीडियो में। हमने सर्टिफाइड कॉपी आप लोग बोल रहे थे भाई ईबीसीएल की दिखा दो इट इज़ माय कॉपी आपके सामने ईबीसीएल की कॉपी ठीक है? अब हम बात मैं बताने जा रहा हूँ चौदह मार्क्स कैसे मिले। तो देखो, ध्यान से सुनना। पार्ट सेकंड किया मैंने, ये देख सकते हैं। पार्ट सेकंड किया थर्ड का ए ठीक है? लाइन कीजिए नेक्स्ट पेज से किया थर्ड का बी लाइन कीजिए नेक्स्ट पेज से किया थर्ड का सी लाइन कीजिए नेक्स्ट पेज से करा थर्ड का डी लाइन कीजिए नेक्स्ट पेज से करा थर्ड का E this is called sequence मैं अगर थर्ड का ए करता, फिर ई करता, फिर डी करता, फिर सी करता, अगर मैं ऐसे करूँगा तो यार एग्जामिनर कंफ्यूज हो जाएगा कि अरे करना क्या चाह रहा है। नेक्स्ट पेज से कर दो, कोई जगह बची तो देखो आधा पेज बचा मेरा। स्टिल मैंने नेक्स्ट पेज से करा, है ना? तो पार्ट भी जब भी स्टार्ट होता है, आपको नेक्स्ट पेज से करना है। और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के लिए, यार only use one pen exam में दो पेन लेके जाना, चले मत जाना, जाओ तो रख देना साइड में, ठीक है? एक पेन यूज़ करना, चाहे ब्लू कलर चाहे ब्लैक कर लो other so hello guys welcome back to another video of study with me so guys मैंने अपनी SLCM की कॉपी दिखाई थी and you guys have given such a beautiful response to that video so आप लोग कह रहे थे ईबीसीएल की भी कॉपी दिखाओ। So we have EBCL certified copy लेकिन इसमें देखो मार्क्स हैं मेरे 42 है ना? हम यहाँ पे देख सकते हैं हमारे मार्क्स कितने 42 ये रे, कितने मार्क्स हैं हमारे? 42 मार्क्स हैं इसमें। बट इसमें यहाँ पर टोटल मार्क्स 42 है? नहीं यार 42 मार्क्स यहाँ पर कितने हैं हमारे पास? 56 हैं, देख सकते हैं आप। 14 मार्क्स मुझे किसके मिले हैं? On account of uniformity and moderation marks है 42 प्लस 14 ये हो गए तो टोटल हो गए हमारे 56 तो यार यहाँ पे तो 14 है बट मेरे टोटल में 56 आ रहे हैं और मेरे रिज़ल्ट में 56 आया था तो ऐसा क्यों है? मैंने मार्क्स स्कोर करे 42 बट यहाँ पर दिखा रहा है 56 तो यार 14 मार्क्स मुझे यहाँ से क्यों दिए? यहाँ पे क्या लिख रहा है? Marks rationalised on account of uniformity and moderation तो यहाँ पे ऐसा क्यों लिख रहा है? ये देख सकते हैं आप। यूनिफॉर्मिटी एंड मॉडरेशन के हमने 14 मार्क्स मिले हैं, ठीक है? तो क्यों मिले हैं? बात करेंगे इस वीडियो में। आगे तो उससे पहले देखिए कि हमारा ये हुआ था एग्ज़ाम वेनसडे को 24 दिसंबर 2021 that is 24 of December 2021 EBCL का एग्ज़ाम था you can see EBCL का एग्ज़ाम था। उसे मैंने कैसे किया और उसमें कैसे आंसर लिखते हैं। So everything we are gonna discuss in this particular video so if you haven't subscribe till now तो सब्सक्राइब the channel और हाँ भाई लाइक भी कर देना वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करते हो आप लोग यार, क्योंकि लाइक से motivation बढ़ता है मेरा भी, ठीक है? लाइक कर दिया करो यार वीडियो आप लोगों के लिए वीडियो है ना? जो आप देख रहे हो ना, आपके लिए वीडियो है लाइक कर दिया करो। हाँ तो देखो, इसमें हम बात करेंगे कैसे कैसे मार्क्स में। देखो, सबसे पहले बात देखो आप लोग, यहाँ पे जो मार्क्स दिख रहे हैं two three two one two two ये सब, आपने सिक्योरिटी लेवल में अगर कॉपी देखी होगी, ठीक है? नहीं देखी तो देख लेना लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो उसमें मार्क्स थे हमारे फाइव फाइव ऐसे थे आउट ऑफ़ मार्क्स मिले थे। लेकिन यहाँ पे केवल एक में दिख रहा है दैट इज़ फाइव और सब में फाइव मेरे आउट ऑफ़ मार्क्स मिले नहीं है, ठीक है? तो सिक्योरिटी लॉ में मिले थे और इसमें मिले तो ऐसा नहीं है कि आप आउट ऑफ़ मार्क्स को एक सब्जेक्ट में मिले तो दूसरे में ही मिलेंगे, या फिर एक में नहीं मिले तो दूसरे में नहीं मिलेंगे, ठीक है? ऐसा कुछ नहीं है। ध्यान से सुनना आप लोगों ठीक है। तो देखो पहला जो पेज है हमारा, देखो पहले पे क्या है यहाँ पे 14, इसके बारे में बात करेंगे तो 14 यहाँ पे लिख रहा है, इसके बारे में बात करेंगे हम कैसे आया 14, है ना, यूनिफॉर्मिटी मॉडरेशन, पहले पू-, पूरा आप कॉपी मेरे देख लो, ठीक है। तो देखो पहला जो क्वेश्चन आया है यहाँ पर, ठीक है, मैंने स्टार्ट करा, ध्यान से सुनना एक एक चीज, ठीक है, उसी के जो 14 मार्क्स हैं इस पे आपको ध्यान देना पड़ेगा तभी आप समझेंगे। देखो पहला यहाँ पर लिख रहा है आंसर टू क्वेश्चन नंबर, ये लिखा हुआ होता है, ठीक है, इसको आप अलग से नहीं लिखेंगे, पहले भी बता रहा हूँ, इसको आप अलग से नहीं लिखेंगे। रीजन मैंने सेकेंड वाला में भी ये लिखा था और अभी यहाँ पे ये लिखा हुआ होता है, ठीक है, अलग से नहीं लिखा होता है, मैंने भी नहीं लिखा था। तो मैं रीजन बता रहा हूँ आपको क्यों नहीं लिखना है। पहला आपका टाइम वेस्ट होगा, है ना, और दूसरा जब icsi ने दे रखा है यार, यहाँ पर आपको हर एक पेज पे दे रखा होता है, तो क्यों आप अलग से लिख रहे हो? जब icsi आपसे कह रहा है यार गिवन है तो उसके आगे लिखो, क्यों आप अलग से लिख रहे हो, ठीक है। तो ये चीज ध्यान से रखना, ठीक है, जो 14 मार्क्स मिले ना, ये सब ध्यान से रखना क्यों मिले हैं मुझे, ठीक है, उसको एक्स्ट्रा बोल सकता है क्यों मिले मुझे एक्स्ट्रा मार्क्स, तो ध्यान से सुनना आप लोग। पहला आप जो भी पार्ट कर रहे हो उसको मेंशन कर दो अच्छी तरीके से। मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया that I am doing part 2 of ABCL, ठीक है, पार्ट 2 मैं कर रहा हूँ, मैंने मेंशन कर दिया। उसके बाद आंसर टू थ्री ए, ठीक है, थ्री ए मैं क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट ए कर रहा हूँ। तो देखो इसमें क्या कार्टेल की डेफिनेशन लिखी मैंने, कार्टेल मींस एन एसोसिएशन, कुछ भी लिख रहा है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है, एक बार पढ़ के सुना देता हूँ, ध्यान से सुनो। देखो इसमें राइटिंग मैं फिर से कर रहा हूँ इतनी अच्छी नहीं है, but the thing is that letters और वर्ड्स समझ में आ रहे हैं, और icsi का जो एग्जाम है ना उसको भी समझ में आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उसके पास इतना टाइम नहीं है, वो आपके लेटर जूम करके देखेगा कि यार क्या लिख रहा है, मैं समझ में नहीं आ रहा, उसके लेटर समझ में आना चाहिए। तो मैं पढ़ के बताता हूँ आपको, देखना। देखो cartel means an association of producers, sellers, traders, distributors and service providers who by an agreement among themselves controls or attempts to control the, the production, distribution, selling, trading और price of goods and services. इसकी डेफिनेशन लिख दी, फिर उसके बाद नेचर बता दिया एंड देन उसके बाद फैक्टर्स बता दिए। तो इसमें 3 में से 2 मार्क्स मिले हैं, ठीक है, जरूरी नहीं है आपके आउट ऑफ मार्क्स मिले। उसके बाद आपको आंसर खत्म करने के बाद ये लाइन मैं एसएलसी में भी बताई थी, यहाँ पे भी बता रहा हूँ, ये लाइन बहुत जरूरी होती है आंसर खत्म करने के बाद। क्यों? क्योंकि दोनों जो आंसर होते हैं आपके अलग अलग हो जाते हैं। थर्ड का ए आंसर अलग हो गया, अब ये थर्ड का 2 भी यहाँ पे अलग हो गया, थर्ड का बी जो है, ठीक है। दूसरी बात, अब यहाँ पे अगर आपको कोई सेक्शन का क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको सेक्शन मेंशन करना है, जैसे मैंने यहाँ पे किया as per section number 3 of the companies act 2002, पूरा लिखना है आपको, ठीक है, कंपनीज एक्ट 2002 क्या एंटिटी गवर्निंग एग्रीमेंट होते हैं ये बता दिए मैंने इसमें। फिर से इंपॉर्टेंट रख-, रखने वाली बात, आप लोगों को पॉइंट्स में आंसर लिखना है जैसे कि मैंने लिखे हैं, यहाँ पे अंडरलाइन करना है जो कि किया है मैंने, ठीक है, ऐसे अंडरलाइन करना है आपको। दूसरा पॉइंट्स में आंसर लिखने हैं, उसके बाद आंसर खत्म होने के बाद आपको ये लाइन भी कर देनी है, ठीक है, ये वाली, ठीक है, और इस यहाँ पे भी आपको 2 मार्क्स मिले हैं, ठीक है, तो मतलब 6 में से 4 मार्क्स मिल चुके हैं। अब नेक्स्ट थर्ड का सी, फिर मैंने वहां पर वही करा, लाइन खींची एंड देन इसके बाद थर्ड का सी लिखा, इसके नीचे भी अंदर लाइन खींची, ठीक है। उसके बाद ये सेक्शन का पूछा है, फिर से सेक्शन बता दिया आपने, section number 5 of the company act, section number 5 of the competition act 2002, ठीक है, ये बता दिया। फिर से पॉइंट्स में लेके यहाँ पे फिर से आपको 3 में से 2 मिल गया, ठीक है, नॉट अ प्रॉब्लम, 3 में से 2 मिल गया, बहुत सही बात है। उसके बाद ये लाइन खींची, ओके, अंडरस्टूड, ये समझना है आपको, ठीक है, ध्यान से समझना सारी चीजें आप।
नेक्स्ट अब देखना थर्ड का डी, थर्ड का डी में क्या देखा, कोई बिडिंग, यहाँ पे कितने, यहाँ पे भी आपको दो मार्क्स मिले, ठीक है। तो मेरे ख्याल से पाँच क्वेश्चन है, तीन तीन मार्क्स के, यहाँ पे एक नंबर काटा है इन्होंने, आई डोंट नो वाई, लेकिन कोई बात नहीं, दो में ही खुश हैं। फिर से लाइन करनी है आपको, ठीक है, ध्यान से सुनना। थर्ड का ई, ठीक है, तो ये भी मेरे ख्याल से तीन मार्क्स का होगा। देखो फिर से answer answer to question number लिख रखा है, मैंने अलग से नहीं लिखा है, इसके नीचे लिख दिया, अंडरलाइन कर दी, ठीक है। आपको अलग से टाइम वेस्ट नहीं करना, ये बार बार लिखे आप। फिर से सेक्शन नंबर मेंशन करा है यहाँ पे, ठीक है, सेक्शन याद हो तभी करना मेंशन। उसके बाद यहाँ पे भी आपको दो मिले हैं। तो देखो ये कितने मार्क्स का क्वेश्चन था, यहाँ पे पाँच क्वेश्चन थे, तीन तीन मार्क्स वाले, ठीक है, दस मार्क्स मिल गए पंद्रह में से, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं फोर्थ ए की, मतलब क्वेश्चन नंबर फोर स्टार्ट हो गया। फैक्टर्स पूछे थे सीसीआई को अफेक्ट करने वाले, बता दिए मैंने, इसमें पाँच में से पाँच मिले, ठीक है। क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्या था, factors taken by commission to determine dominance position of an enterprise are. तो क्या क्या है, देखो ये मैंने अपने नोट्स में लिखे थे, वही नोट्स वाली पूरी लैंग्वेज मैंने लिखी है, ठीक है। मैंने नोट्स भी आपको दे दिया, telegram group में है नोट्स, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप लोग अब तक नहीं ज्वाइन करा तो कर लेना। वहाँ पे सेम एज इट इज मैंने आप देखेंगे तो नोट्स में ऐसे लिख रखा है, और यहाँ पे पाँच में से पाँच मार्क्स मिले हैं, ठीक है। देखना आप फाइव आउट ऑफ फाइव मिले हैं मुझे यहाँ पे, ठीक है, ठीक ना। और ये क्या है, आ, इसका शायद मेरे पास, हाँ ये क्वेश्चन फोर्थ का भी था, शायद मुझे बनाना नहीं था तो इसमें एक मार्क्स मिला है, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं जो कि मैंने नोट्स में लिखे थे यही सेम एज इट इज मैंने यहाँ पे लिखा, तो पाँच में से पाँच मिले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कितने हमारे पाँच ये और छह और ऊपर कितने मिले थे मुझे दस, तो टोटल सिक्सटीन मार्क्स हो गए मेरे, है ना। तो कितने हो गए, सिक्सटीन हो गए। तो देखो पार्ट ए पार्ट बी कितने का होता है, ट्वेंटी फाइव का, ट्वेंटी फाइव में सिक्सटीन मिल रहे हैं, सही है ना यार। थ्योरेटिकल पेपर में आपको अच्छे से लिख रहे हो आंसर, सिक्सटीन मिल रहे हैं, ठीक है, तो सही है। पच्चीस में सोलह मार्क्स मुझे आ चुका, मुझे पास होने के लिए कितने चाहिए, I just need only twenty four marks to pass. अब मुझे कितने चाहिए, अब मुझे सेवेंटी फाइव मार्क्स में से अब मुझे सिर्फ twenty five score, twenty four score करना है जस्ट टू पास, ठीक है, फोर्टी मार्क्स लाने के लिए। ये स्ट्रेटेजी होती है, मैं आपको हमेशा वीडियो बनाता हूँ कि फोर्टी कैसे लाने हैं। सिक्सटीन स्कोर कर लिया, आप फोर्टीन देखना आप कैसे आते हैं। अभी देखो पार्ट आई स्टार्ट किया मैंने, पार्ट ए स्टार्ट कर दिया मैंने, मतलब पार्ट वन, पार्ट वन होता फोर्टी मार्क्स का। देखो कैसे फिर मैंने बताया, अंडरलाइन करा, वन का ए लिखा, फिर हेडिंग लिख दी जो भी क्वेश्चन था, RBI act as the lender of the last resort यहाँ पे किया, कुछ लिखा, यहाँ पे दो मार्क्स मिले हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, खुश हैं हम दो मार्क्स से भी, ये अंडरलाइन करा, ठीक है। उसके बाद वन का बी लिखा, वन का ए हो गया था, वन का बी करा, ठीक है। नेक्स्ट पेज से क्या है, कोई थोड़ी सी जगह बच जाती थी, यहाँ से यहाँ से स्टार्ट मत होना आप, ठीक है, जो गैप बचा है स्टार्ट होगा नहीं, दूसरे पेज से करना आप, ठीक है। नेक्स्ट अब आप एस ई जेड की बात करेंगे तो एस ई जेड तीन मार्क्स मिले हैं, ठीक है। इस एस ई जेड को याद रखना, मैं आपको सेपरेट वीडियो में इसका एक बताऊँगा एक टॉपिक, ये ध्यान रखना एस ई जेड की फीचर्स, ठीक है। क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, एस ई जेड की फीचर है, इसको बहुत ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। पाँच मार्क्स का था, शायद तीन मुझे तीन मिले हैं मुझे इसमें, तो इस चीज को पहले भी बोल रहा हूँ, अभी भी बोल रहा हूँ, ये एस ई जेड का क्वेश्चन कैसे आया, कैसे इसमें तीन मिले, इसका सेपरेट वीडियो बनाऊँगा मैं एक अलग से, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखना, ठीक है। क्वेश्चन क्या है मैं आपको उस वीडियो में बताऊँगा, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, ध्यान रखना।
और बहुत शायद इसको डिस्कस भी करते हैं, किसी की कुछ और सोच रहे थे किसी की और, पर मैं उसको सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, ठीक है, ध्यान रखना। फिर फर्स्ट का C, acquisition and transfer of immovable property in India by NRI, मुझे तो पार्ट थोड़ा बहुत ऐसे ही आता था, ठीक है, ये वाला चैप्टर जिसमें दो मार्क्स मिले, सही है, मेरे लिए तो सही है, जो ना था उसमें बना के लिख दो, दो मार्क्स मिल रहे हैं। फर्स्ट का D, central government powers to prohibit foreign contribution, इसमें मेरे ख्याल से मिलने नहीं चाहिए, हाँ एक मिला है फिर भी बहुत है, मिल गया एक, ठीक है, तो इसमें आठ मार्क्स मिल गया। तो देखो अंडरलाइन यहाँ पे भी करा है मैंने, और पॉइंट्स में आंसर लिखे हैं, आपको पॉइंट्स में लिखना है आंसर। अभी देखो टू ए, टू ए का क्वेश्चन है, ठीक है, टू ए का फर्स्ट पार्ट है, इसमें शायद ऑप्शन होते हैं, टू करना है फिर टू ए करना है, तो मैंने टू ए का किया था, इसमें कितने मिले मुझे, टू मार्क्स इसमें, इसमें मिल गए, ठीक है, पॉइंट्स में आंसर लिखे हैं। देखो गलत है, ऐसे नहीं मैं कह रहा हूँ पूरा सही आंसर गलत है, लेकिन कुछ कुछ पॉइंट्स में लिखे हैं तो उसके आंसर मिले हैं, देख सकते हैं आप लोग। देखो ये पॉइंट लिखा मैंने, ये पॉइंट सही था, टीचर ने यहाँ पे टिक करा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे सेकंड पॉइंट लिखा, यहाँ पे सेकंड में टिक कर रखा, तो उसमें दो मार्क्स मुझे मिल गए, ठीक है। तो अगर मैंने कुछ गलत करा है, जो सही करा, जो सही किया उसके मार्क्स मिले हैं, ठीक है, तो आप सही कर सकते हैं, पॉइंट्स भी लिखेंगे आंसर, ऐसे नहीं आप बिल्कुल छोड़ के चले जाओ, अटेम्प्ट करना है आपको, ठीक है। फिर आता है टू ए सेकंड, इसमें क्या किया है मैंने को, इसमें भी कुछ ऐसा ही किया है ना, तो देखो इसमें एनबीएफसी का क्वेश्चन है, तो इसमें दो मार्क्स मिले हैं, तो सही है यार, दो मिल गए, सही है, ऐसे दो दो करके पास भी हो जाएंगे तो क्या दिक्कत है। इसमें अंडरलाइन करिए, ध्यान रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट चीजें बार बार बता रहा हूँ ताकि आप एग्जाम में गलती ना करो, ध्यान से सुनना आप लोग, ठीक है। अभी आता है आपका टू ए का third, objectives of payment settlement act 2007, ये शायद मैं करके नहीं गया था, ये पता नहीं कहाँ से आ गया था, तो इसमें जीरो में है, है ना। अब ये देखो ये कहाँ गए, हम्म, हाँ ये जीरो मिला। अब देखो टू ए का fourth, objectives of foreign trade policy, इसमें कितने मिले हैं, एक, चलो पॉइंट भी लिखेंगे, एक मार्क्स मिला भाई, I am happy, एक मार्क्स एक तो मिल रहा है, ऐसा तो नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे अंडरलाइन करनी है आपको। टू ए का फिफ्थ, यहाँ पे various classes of NBFC on basis of their activities, कौन कौन सी एनबीएफसी होती है बताना। तो देखो कौन कौन सी होती है, मैंने लिखा asset financing company, infrastructure finance company, micro finance, MFI जो होती है NBFC, MFI, loan company, systematically important. अब ये देखो ये पांच मार्क्स का क्वेश्चन था, इसमें चार मिले हैं, ठीक है, लेकिन मैंने कितने लिखे हैं, पांच एनबीएफसी लिखे, लेकिन उनको ज्यादा ऐसा उसमें नहीं लिखा है, मैंने बस छोटे छोटे पॉइंट्स बता दिए, ठीक है। एक पॉइंट इसमें बताया, देखो तीन, दो तीन पॉइंट इसमें बता दिए, जो मुझे पता था केवल वही बता दिया मैंने, ठीक है। कहाँ गया, हाँ ये देखो जो मुझे पता था मैंने केवल वही बता दिया, तो उसमें पांच में से चार मिल गए, ठीक है। पार्ट थर्ड, पार्ट थर्ड में ठीक है कितने मार्क्स था, थर्टी फाइव मार्क्स था, देखो ध्यान से सुनना। Answer to question number five है, वो same same as it is करिए, मैंने उसको सामने लिखा, अंडरलाइन कर दिया। देखो प्रोविजन, प्रोविजन में लिख दिया मैंने consideration is required and necessary, उसके बाद लिखा ये मुझे आता नहीं तो उसमें जीरो मिल गया, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसको हमने अंडरलाइन करा लेकिन फिर भी बताया। प्रेजेंटेशन भाई, प्रेजेंटेशन मैटर करती है आपकी, ठीक है, गलत तो सही हो, प्रेजेंटेशन अच्छे से मैटर करनी है आपको, अच्छे से लिखना है प्रेजेंटेशन में, ठीक है। अभी फिफ्थ का बी, ठीक है, इसमें कितने मार्क्स मिले, इसमें दो मिले हैं, ठीक है, और ये आपको पॉइंट्स में लिखना है आंसर, ठीक है, ये देखो अंडरलाइन करा। फिफ्थ का सी, ठीक है, इसमें कोई बात नहीं, जीरो मिले तो आता नहीं होगा तो कोई बात, कोई बात नहीं है इसमें। फिफ्थ का डी, फिफ्थ के डी में भी जीरो मिला है, देखो मार्क्स कट रहे हैं मेरे, ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि आप हमेशा आपको आउट ऑफ मार्क्स ही मिले, ठीक है, आपको, लेकिन प्रेजेंटेशन यहाँ पे मैं क्या बता रहा हूँ आपको कि आंसर कैसे लिखना है, प्रेजेंटेशन लेवल देखना है आपको, अंडरलाइन करना है, ठीक है। गैप से गैप देखो आंसर में, देखो फिफ्थ का डी में यहाँ पे लिखा मैंने, ठीक है, फिफ्थ के में गैप देखा आपने कितने लाइन का गैप है, वन टू थ्री, तीन लाइन का गैप दिया है मैंने, तो it means कि आपको सेपरेट करना है आंसर ताकि पता चल जाए एग्जामिनर को, हाँ यार अलग अलग है, साफ दिख रहा है। देखो फिफ्थ का ये लिखा, उसके बाद अंडरलाइन करके लिख दिया।
इसमें भी नहीं मिला, इसमें भी जीरो। अब देखो सिक्स क्वेश्चन आ गया, ठीक है। अब देखो सिक्स क्वेश्चन आता है तो आप नेक्स्ट पेज से करते हो, इतनी जगह थी मैंने छोड़ दिया इसको, लेकिन मैं नेक्स्ट पेज से करा, आपको ऐसे स्टार्ट नहीं करना है, ठीक है, ठीक है, नेवर स्टार्ट, ठीक है। यहाँ से अगर आपको कोई बच जाती है तो यहाँ से स्टार्ट नहीं करना, काट दे रहा हूँ मैं, ठीक है। सिक्स का ए देखता है आपको, ठीक है, सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। ये देखो objectives of real estate RERA act, ठीक है, इसमें एक मार्क्स मिला है, याद रखना, ठीक है, एक मिल गया। और ये, ये भी क्वेश्चन ध्यान रखना, ठीक है, रेरा है, इसको भी याद रखना। अब आता है याद रखना, ठीक है, रेरा को भी मैंने आपको दो पॉइंट याद करने को बोले हैं, ठीक है। पहला जो मैंने आपसे बोला था वो कहा, कहा था मैंने आपको स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का, ठीक है, सॉरी पहला कहा था मैंने एस का, उसे याद रखने के फीचर्स तो क्वेश्चन आया था। अब ये ऑब्जेक्टिव दो क्वेश्चन आपको याद करने के लिए कह रहा हूँ मैं, इसका एक रीजन है, मैं आपको बताऊंगा क्या रीजन है, ठीक है। अभी देखो उसके बाद ये क्वेश्चन था दूसरा, इसमें दो मार्क्स मिल गए, ठीक है। अभी देखो सिक्स, सिक्स ए का थर्ड, ये सेकंड था, ये हो गया थर्ड। थर्ड में क्या बोल रहा है वो, देखो थर्ड में कितने मार्क्स मिले, थर्ड में एक, तो मुझे आंसर इसमें आउट ऑफ नहीं मिला, केवल एक ही मिला था, आपको पता ही होगा। इसमें ऐसे एक एक दो दो करके मैं अगर इकट्ठे कर दूं इफ ही पास हो जाऊंगा मैं, ठीक है, तो पास ही होना है, ठीक है। मैं रेरा में पावर्स में नहीं मिले। सिक्स ए का मनी लॉन्ड्रिंग, देखो मनी लॉन्ड्रिंग में शायद तीन मार्क्स का था, इसमें मनी लॉन्ड्रिंग का मीनिंग बता दिया मैंने, उसकी है मीनिंग के बाद इसकी मैंने पेनल्टीज होती, पेनल्टी बहुत ईजी थी इसकी, ठीक है। तो इसमें एक तो ऐसा था कि अगर नारकोटिक ड्रग्स से रिलेटेड है तो तीन साल या दस साल की लगेगी मैक्सिमम, और अगर नारकोटिक ड्रग्स के अलावा है तो उसमें कितनी लगेगी, तीन साल तो लगेगी, बट मैक्सिमम यहाँ पे सात साल जाएगा, ठीक है। तो ये चीजें आपको यहाँ पे तीन मिले हैं मार्क्स मुझे। तो देखो सिंपल सी चीजें हम अच्छे से याद करोगे, पेनल्टीज भी आएंगी, आपने कहा था, मैंने कहा था आपको पेनल्टीज याद करना नहीं, बीच में देखो पेनल्टी आई है आपके सामने, तो मैं इसलिए बोलता हूँ आपको पेनल्टीज भी याद करने के लिए, समझ रहे हो ना आप लोग। तो ये देखो ये थी मेरी कॉपी आप लोगों के सामने, सर्टिफाइड कॉपी। आप लोग बोल रहे थे भाई ईबीसीएल भी दिखा दो, इट इज माय कॉपी, आपके सामने ईबीसीएल की कॉपी, ठीक है। अब हम बात करते हैं, आप लोग को पता चल गया कितने मार्क्स आए हैं। देखो अगर आप ये टोटल करोगे तो मेरे हैं फोर्टी टू मार्क्स, लेकिन मेरे एग्जाम में मेरे रिजल्ट में जो शो हुआ था वो हुआ फिफ्टी सिक्स। तो ऐसा क्यों है, मैं लिख के तो फोर्टी टू का आया हूँ, बट मेरा आंसर फिफ्टी सिक्स कैसे आ रहा है यार? देखो अभी आपको बताते हैं। अभी जो मैंने आपसे शुरू में कहा था ना कि वो फोर्टीन मार्क्स कैसे आए, ये देखो फोर्टीन मार्क्स दिख रहे हैं आपको, क्या लिख रहा है ध्यान से सुनना, marks rationalised on account of uniformity moderation. Uniformity moderation क्या होता है, ठीक है, ये चीज मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना। देखो इसका मतलब क्या होता है, जो भी icsi की गाइडलाइन होती है अगर आप उसको फॉलो करते हो, गाइडलाइन इन द सेंस जब आप एग्जाम में साथ जाते हो, ठीक है, और उस चीज को पैटर्न को फॉलो करते हो जो कि icsi बोलता है कि आपको क्वेश्चन गड़बड़ नहीं करने की, फर्स्ट का ए यहाँ कर दिया, फिफ्थ का सी पीछे कर दिया, फिफ्थ का डी यहाँ कर दिया, सिक्स का ए लगा दिया, नहीं ऐसे नहीं करना, आपको सीक्वेंस में करना है। अगर आप मेरा आंसर शीट उठाओगे देखोगे तो उसमें हर एक क्वेश्चन सीक्वेंस में है। ये नहीं बोल रहा कि मैंने सही किया, करेक्ट किया, आउट ऑफ मार्क्स नहीं मिले मुझे, ठीक है, ए में एक में मिले हैं बस, ठीक है। तो उसके बाद भी मुझे चौदह मार्क्स कैसे मिल गए, ठीक है, तो ध्यान से सुनना, अब मैं बताने जा रहा हूँ चौदह मार्क्स कैसे मिले। तो देखो ध्यान से सुनना, पार्ट सेकंड किया मैंने, ये देख सकते हैं, पार्ट सेकंड किया, थर्ड का ए, ठीक है, लाइन कीजिए, नेक्स्ट पेज से किया, थर्ड का बी, लाइन कीजिए, नेक्स्ट पेज से किया, थर्ड का सी, लाइन कीजिए, नेक्स्ट पेज से करा, थर्ड का डी, लाइन कीजिए, नेक्स्ट पेज से करा, थर्ड का ई।
This is called sequence. मैं अगर थर्ड का ए करता, फिर ई करता, फिर डी करता, फिर सी करता, अगर मैं ऐसे करूँगा तो यार एग्जामिनर कंफ्यूज हो जाएगा कि अरे करना क्या चाह रहा है। तो आप सीक्वेंस में लिख रहे हो, मैं ये नहीं कह रहा कि मुझे सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं, नहीं आ रहे, फिर भी मैं सीक्वेंस में कर, करके दिखा रहा हूँ ताकि मैं एग्जामिनर को बता, बता पाऊँ यस मुझे आते हैं सारे क्वेश्चंस, ठीक है। तो मैं उस प्रेजेंटेशन लेवल को अपने जिस तरीके से मैं चाहता हूँ उस तरीके से एग्जामिनर को शो कराना चाहता हूँ। तो देख रहे हो ना आप, आपको सीक्वेंस में लिखने हैं थर्ड ए से लेकर थर्ड ई तक। आपको, आप खुद एग्जामिनर को रखे देखो कि आप एग्जामिनर हो, आपको कहीं ढूँढने की जरूरत पड़ रही है। देखो थर्ड का बी इस पेज पर, थर्ड का सी नेक्स्ट पेज, थर्ड का डी नेक्स्ट पेज, थर्ड का ई नेक्स्ट पेज। कोई दिक्कत परेशानी आ रही है आपको ढूँढने में कि कहाँ क्वेश्चन है, कहाँ है, इसका ए का डी नहीं मिल रहा है, थर्ड का ई नहीं मिल रहा है, थर्ड का बी नहीं मिल रहा है, कोई दिक्कत परेशानी आ रही है? नहीं ना यार, साफ दिख रहा है। तो इसे बोलते हैं हम आपको यूनिफॉर्मिटी, जो कि आईसीएसआई के गाइडलाइन के आंसर द्वारा होनी चाहिए कि आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अंडरलाइन करें। ध्यान से सुनना, आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को अंडरलाइन करें, सीक्वेंस में लिखें। ऐसा नहीं है थर्ड का ए लिख रहे हैं, फिर थर्ड का ई लिख रहे हैं, फिर फोर्थ ला रहे हैं, फिर उसके बाद थर्ड कर रहे हैं, फिर टू कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है आपको, ठीक है। ये चीज ध्यान से रखनी है। फिर आपको अंडरलाइन करना है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखने हैं, और जो भी आपको लगता है सेक्शंस आपको अगर याद है तो सेक्शंस मेंशन करना है, अगर नहीं याद तो मत करना, लेकिन पार्ट बी में कंपनीज एक्ट में कर लेना, कॉम्पिटिशन एक्ट में कर लेना, जो कि है आपका 25 मार्क्स का, बहुत अच्छे से मार्क्स मिल जाएँगे आपको, ये ध्यान रखनी है आपको चीजें, ठीक है। उसके बाद एक पार्ट करोगे तो एक पार्ट के सारे क्वेश्चंस करो, एंड देन उसके बाद दूसरा पार्ट स्टार्ट करो, उसके सारे क्वेश्चन करो, वो भी सीक्वेंस में। बात करते हैं पार्ट बी हो गया, पार्ट सेकंड हो गया, अब आप बात करेंगे वो फोर्थ आ गया, फोर्थ का ए लाइन कीजिए, अंडरलाइन नेक्स्ट पेज, ये चीज है इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट पेज से कर दो, कोई जगह बची हुई तो देखो आधा पेज बचा मेरा, स्टिल मैंने नेक्स्ट पेज से करा है ना। तो पार्ट भी जब भी स्टार्ट होता है आपको नेक्स्ट पेज से करना है। और एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात आप लोगों के लिए यार, only use one pen. Exam में दो पेन लेके जाना, चले मत जाना, जाओ तो रख देना साइड में, ठीक है। एक पेन यूज करना, चाहे ब्लू कलर चाहे ब्लैक कर लो, अदर पेन यूज मत करना। क्या हमारा ट्वेल्थ का एग्जाम है, टेंथ का एग्जाम है, हम तो भाई दो दो पेन से लिखेंगे, हम सजाएँगे नहीं, सजाना नहीं है, टाइम नहीं है आपको। वैसे भी आईसीएसआई कह रखा है एक पेन यूज करना है, वेदर ब्लू बॉल पेन और वेदर बॉल ब्लैक पेन, ठीक है। या तो ब्लैक पेन यूज करो या फिर ब्लू पेन यूज करो, इसके अलावा कुछ यूज मत करना, ठीक है। ये चीज है। अब ये देखो पार्ट वन स्टार्ट हुआ, फर्स्ट का ए, मैं आपको बता चुका हूँ कैसे लिखना है, page answer next, answer page next. देखो फर्स्ट बी खत्म, फर्स्ट सी खत्म, फर्स्ट डी पेज खत्म, फर्स्ट ई, फर्स्ट ई नहीं है सॉरी फर्स्ट डी है। अब देखो टू ए का फर्स्ट पेज खत्म, टू ए का सेकंड पेज खत्म, ठीक है, टू ए का थर्ड पेज खत्म। देख रहे हो, देख रहे हो, फोर्थ भी गया, फिफ्थ भी गया, आपके सामने सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। अभी देखो अगर मेरा क्वेश्चन अगर बढ़ गया आगे आंसर तो बढ़ने दो, उसके बाद जो आधा पेज बता उसको काट दो, ठीक है, वहाँ पे मत सॉल्व करना। नेक्स्ट से स्टार्ट करो पार्ट थर्ड, फिफ्थ का ए एक पेज में लिखा, नेक्स्ट फिफ्थ का बी एक पेज में लिखा गया, फिफ्थ का सी।
फिफ्थ का डी, फिफ्थ का ई। देख रहे हो कितने अच्छी तरीके से जा रहा है। तो ये चीज ध्यान से समझने वाली बात है आप लोगों के लिए। सिक्स का ए पूरा लिखा, ठीक है। तो इस तरीके से आंसर लिखोगे ना तो इसे बोलते हैं यूनिफॉर्मिटी मॉडरेशन, जो आपको मार्क्स मिल सकता है ताकि आप एग्जामिनर को खुश कर रहे हो, है ना। तो ये चीज आप लोगों के लिए थी मेरी तरफ से। तो भाई ऐसे आंसर लिखना, ये बीस का मैंने दिखा दिया आप लोगों को, ठीक है। और भी कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है, आपका भाई है यहाँ पे, you can follow me on my Instagram, you can also DM me on my Instagram, और you can also comment below in the comment section. यार कोई भी दिक्कत आती है, परेशानी आती है, मैंने आपको बता दिया कैसे कैसे आंसर लिखना। दोबारा से सुन लो कुछ पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। पहला पॉइंट, एक ही पेन यूज करना एग्जाम में, या तो ब्लैक या फिर बॉल। एक ही पेन यूज करना एग्जाम में, या फिर ब्लू या फिर ब्लैक, ठीक है। उसके बाद आपको सीक्वेंस में लिखना है answer, A B C D, pages पे लिखना। पेजेस अगर थोड़ा सा बच जाता है उसका पेज तो उसको काट देना, या काटना मत तो उसको अंडरलाइन करके नेक्स्ट पेज से स्टार्ट करना। उसके बाद एक पार्ट स्टार्ट करो तो फिर सारे क्वेश्चन करना अटेम्प्ट, उसके बाद पार्ट दूसरा अटेम्प्ट करना। तो भाई ये सब चीजें इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए आपको अंडरलाइन करनी है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने हैं, सेक्शंस बताने हैं अगर याद होते हैं तो ठीक है, वैसे याद करके जाना आप। तो भाई ये सब था आप लोगों के लिए मेरी तरफ से। तो भाई if you like the video hit the like button. यार बहुत मेहनत लगती है पूरी कॉपी एनालाइज करने में, और यूनिफॉर्मिटी मॉडरेटी क्या होती है मुझे खुद नहीं पता था, तो मैंने एक पूछा जो एग्जामिनर हैं जो चेक करते हैं उनसे पूछा मैंने। सो गाइस मेहनत लगती है तो जरा से भी वीडियो लाइक करना चाहते हो कर देना, ठीक है। तो बहुत motivation मिलती है मुझे लाइक से, ठीक है। आप लोग लाइक नहीं करते हो लाइक कर देना, आप लोगों के लिए सब वीडियो, ठीक है। आप लोगों को बताना चाह रहा हूँ कि कैसे कैसे लिखते हैं, ठीक है। तो भाई मेरे टाइम पे कोई नहीं था, अब मैं चाहता हूँ I don't want any student to face that thing again जो मैंने फेस करी। तो भाई आप लोगों के लिए ये सब चीजें हैं, फिर लाइक कर देना if you like the video and subscribe the channel, ठीक है। अच्छा लगे तो कर देना। And in last you know very well, share as much as you can. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फिर भी कोई दिक्कत आती है, परेशानी आती है, आपका भाई है यहाँ पे, ठीक है, कमेंट कर देना या फिर मुझे डीएम कर देना इंस्टाग्राम पे, ठीक है। तो भाई दिस वाज द ब्यूटीफुल, कह सकते हैं कि कैसे लिखते हैं आंसर ईबीसीएल में, आप लोग कह रहे थे, ठीक है। तो देख लेना यार, अच्छी तरह से लिखना। Best of luck for your examination. पढ़ते रहो मस्त तरीके से, एक महीना रह गया, लग जाओ यार गजब तरीके से पढ़ो, जबरदस्त तरीके से। You are gonna crack this examination. Best of luck, all the best यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा, सी यू।